क्या हाल चाल है यार? Welcome back, good morning. एक जो मेरा चैनल है H1b Millionaire वाला, इस पर मैं हिंदी में वीडियो बनाता हूँ और इस पर काफ़ी सारे कमेंट्स जो आते हैं उनमें से एक स्पेसिफिक सेगमेंट है जिसमें most of the comments are around H1B पे एडिशनल इनकम जनरेट करने के लिए क्या एक्टिव है और क्या पैसिव है, इस बारे में सवाल होते हैं वो। तो मुझे लगा आज की वीडियो में ये चीज़ें आंसर कर लेते हैं। तो यार सारे सवाल ये होते हैं कि आ, क्या मैं H1B पे यूट्यूब का चैनल शुरू करके उसको मोनेटाइज कर सकता हूँ, क्या मैं ब्लॉगिंग कर सकता हूँ, या मैं इंडिया की किसी कंपनी के लिए यहाँ से बैठ के काम कर सकता हूँ, etcetera. The idea is to have some additional income which is absolutely fine. Everybody wants to make money, lots of money. तो uh, पहली चीज़ तो यार कि जिसमें वीडियो में जो बताने वाला हूँ ये ऐसा नहीं है कि मैं किताब पढ़ के आया हूँ कोई, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जिसने मेरे को काफ़ी हेल्प किया, हो सकता थोड़ा सा आपको हेल्प करे ये। And it's all about mindset, it's all about common sense. So whatever I am gonna talk in this video, if you just sit alone in the corner and just realize, you will feel it's all common sense. Uh, तो होता क्या है कि यार हम चलते हैं भेड़ चाल, and I am sorry if you don't fall into that category, ठीक है। भेड़ चाल में क्या होता है, यहाँ पे आओ, गूगल पे सर्च करो, चोरी छुपे कुछ काम करने के ट्राई करो, ये देखो कि मैं freelancing कर सकता हूँ, नहीं कर सकता, ये वो। इन चीज़ों में हमारा टाइम भी ज़्यादा वेस्ट होता है, हमारी एनर्जी भी ज़्यादा वेस्ट होती है, और हमारा जो एट आवर्स का जॉब है उसके बाद ही हम ये कर पाएँगे, अगर कर भी पाएँगे freelancing और ये सब भी है ना। तो उसमें टाइम भी गया, एनर्जी भी ज़्यादा वेस्ट हुआ, और freelancing वगैरह करने में पैसे भी कम ही मिलेंगे फुल टाइम जॉब से। Of course you can't do that actively, but अगर मान लेते तुम कर भी लेते हो तो। तो इससे अच्छा ऑप्शन जो मैंने चूज़ किया वो ये है कि यार जो भी तुम्हारा स्किल सेट है, हाँ, उस पर मेहनत करके तुम्हारी जिस कंपनी में तुम हो अभी, तुम बेशक तुम्हें एक डेढ़ लाख जो सैलरी मिलता है उसको दो तीन गुना ट्राई करो करने का। जब मैं एक पच्चीस मेरी बेस थी, दस हज़ार मेरा इंसेंटिव बनता था एक पैंतीस पे, तो मेरे को ये लगता था कि जो मेरी सैलरी है वो बहुत है, क्योंकि मेरे एक दो यार दोस्त थे, उन्होंने बताया कि यार ये तो सी टी ओ टाइप की सैलरी होती है, और मैं चौड़ा होकर घूमता था कि यार ये तो मेरे को बहुत अच्छी सैलरी मिल रही है। तो तुम भी अगर उसी बकेट में हो आज की डेट में, तुम्हारा भी सोचना ऐसा है, तो भाई मैं तुम्हारा थोड़ा सा दिमाग खोल देता हूँ कि ये एक अच्छी सैलरी नहीं है एच वन पे। आज की डेट में जो आईटी है वो बहुत बूम कर रहा है, बंदे मार्केट में अच्छे हैं नहीं, मैं नहीं बोल रहा बंदे नहीं है, मैं बोल रहा हूँ अच्छे बंदे नहीं है मार्केट में, ठीक है। तो अगर तुम ठीक ठाक मेहनत करके किसी बड़ी कंपनी में, अच्छी कंपनी में, टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट कंपनी में निकल जाते हो, तो तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख सैलरी लेना साल का, it's not at all a big deal. और मैंने एक और वीडियो बनाया, मैं कहीं यहाँ पे लिंक कर दूंगा, जिसमें मैंने बताया कि कैसे टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट कंपनीज का जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो डिफाइन होता है, जिससे कि थोड़ा सा आपको इंस्पिरेशन, थोड़ा आइडिया मिल पाए। तो आपका गोल ये होना चाहिए कि किसी बड़ी कंपनी में निकलो। उससे क्या हुआ कि आपकी जो नौकरी है वो भी आठ ही घंटे की रही है ना, लेकिन आपकी इनकम डबल ट्रिपल हो गई। तो फिर आपने गोली मारी है जो वो freelancing और पैसिव ब्लॉगिंग उस सब के लिए। मैं ये नहीं कह रहा कि ब्लॉगिंग या यूट्यूबिंग मत करो, of course you should do it, because then You are marketing yourself, people will come to know कि भाई गोल्डी नाम का एक बंदा है जो ये सब करता है और अपनी फील्ड में एक्सपर्ट है। तो अपने टैलेंट को फैलाओ, absolutely no doubt about it, but ये सोच के इस चक्कर में मत रखो कि मैं ये करूँगा तो मेरे को वहाँ से पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे। अपनी खुद की मार्केटिंग के लिए करना है, if you want market yourself then absolutely do it. और बाकी जो पैसे कमाने वाली बात है उसका फोकस यही रखो कि अपनी अच्छी नौकरी में निकल जाओ अपने आप पे मेहनत करके, और वो तुम्हारे लिए आसान है रदर देन किसी नई चीज़ में जाके नया काम सीखने का और उसे छोटा सा इनकम जनरेट करने का। यहाँ पे जो तुम्हारा स्किल सेट है तुम्हें ऑलरेडी उसमें सब कुछ आता है, तुम्हें थोड़ा सा मेहनत करना है एक बड़ी कंपनी में निकलने के लिए, जिससे कि तुम्हारी सैलरी डबल ट्रिपल हो जाएगी, तुम्हारा टाइम भी बच गया है ना, क्योंकि तुमने जो आ, उसी चीज़ को और अच्छे से लर्न किया जो तुम्हें ऑलरेडी आता है, तुम्हारे लिए ईजी भी रहा। जब तुम बड़ी कंपनी में निकल गए तुम्हारी नौकरी भी आठ ही घंटे की रही है ना, तो तुम्हें एडिशनल अपनी फैमिली से टाइम भी नहीं निकालना पड़ेगा उस पैसिव इनकम को जनरेट करने के लिए, तो तुम्हारा ऑलरेडी इनकम बढ़ गया यार। लेकिन आई थिंक फर्स्ट स्टेप ये होना चाहिए जो मैंने किया था। तो जब तुम्हारा फर्स्ट स्टेप ये क्लियर हो जाए कि तुम बड़ी कंपनी में पहुंच गए, तुम्हें अच्छी खासी सैलरी मिल गई, अब उसके बाद तुम्हें क्या करना है, उसके बाद सिंपल तुम्हें ये करना है जो मैं करता हूँ कि जो भी ऐसी चीज़ें जहाँ पे आप इन्वेस्ट करके पैसा, you are betting on others and others will make money for you, let your money work for you. तो उसमें आपको स्टॉक्स में, बॉन्ड्स में, you know H S A में, फोर ओ वन के में, यहाँ पे सब में पैसा इन्वेस्ट कर, करते रहना है। जो पैसा आपका अपने आप बढ़ता रहेगा। और उसके बारे में मैंने काफ़ी सारे वीडियोस इस चैनल पर बनाए हुए हैं, तो आपको टाइम लगे तो आप देख सकते हैं वो। तो आ, बस यार मैं यही मैसेज कन्वे करना चाहता था। मैंने पहले भी कुछ वीडियोस में किया है, लेकिन वो बड़े बड़े वीडियोस थे। जैसे एक मैंने बनाया था कि मैं कैसे मिलेनियर बना एच वन बी पे, उसके अंदर मैंने ये बात कही थी, लेकिन वो छोटा पीस था उसका। ये वीडियो मैंने सोचा बनाता हूँ डेडिकेटेड टू उन लोगों के लिए जो आके बार बार यही कमेंट्स पूछते हैं कि क्या ये एक्टिव काम है मैं कर सकता हूँ या या पैसिव काम है। आ, तो मेरे भाई रेदर देन ज़्यादा तिकड़मबाजी करने के, एक काम यही करो कि पहला स्टेप यही करो कि अच्छी नौकरी लो, किसी बड़ी टेक कंपनी में निकल जाओ, सैलरी को अपनी डबल ट्रिपल कर लो, उसके बाद मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करो। आई थिंक चाहे फिर वो रियल एस्टेट हो, चाहे स्टॉक्स हो, चाहे बॉन्ड्स हो, चाहे कुछ और फोर ओ वन के हो, और आई थिंक वो पाथ बहुत अच्छा रहेगा। मैंने भी ये पाथ चूज़ किया और आज की डेट में मैं बहुत हैप्पी हूँ। मतलब मैं ऐसा कोई शो ऑफ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक टाइम ऐसा था कि मैं घर देखने गए थे हम लोग थ्री हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स का, अभी लगभग तीन चार साल पहले। और लेने के बाद मेरे को थोड़ा डर फील आ रहा था कि यार मैं ये लूँ या ना लूँ, मेरा वीज़ा का पंगा है, मेरी सैलरी इतनी है। और अभी चार पाँच महीने पहले मैंने नौ लाख का घर लिया, उसमें एक डेढ़ लाख ऊपर लगा दिया तो मिलियन डॉलर का घर हो गया। और ये सब पॉसिबल कैसे हुआ है कि ऐसे ही हुआ है कि राइट माइंडसेट ने मेरे को राइट डायरेक्शन दिखाया और मेरे को पहला स्टेप जो था मैंने वो चूज़ करके अच्छी नौकरी ली, जिससे कि मेरी सैलरी ट्रिपल हो गई और उसके बाद मेरी इनकम बढ़ गई। तो ऑफ कोर्स मैंने जो इन्वेस्टमेंट्स थी उसमें इन्वेस्ट करना शुरू किया, स्टॉक्स में, बॉन्ड्स में, फोर ओ वन के वगैरह में, और उससे मेरे को बहुत अच्छा फ़ायदा मिला। तो यार भेड़ चाल मत चलो और जस्ट अकेले में बैठ के कभी सोचो कि यार मैं ऐसा क्या कर सकता हूँ कि जिससे कि मेरे को अपना आठ घंटे के बाद का टाइम भी ना देना पड़े और मैं पैसे भी अच्छे कमा पाऊँ और अपनी फैमिली के साथ टाइम इन्वेस्ट कर पाऊँ। I am sure you would end up with this suggestion that I conveyed in this video. ठीक है, और भाई कुछ ऐसा कमेंट्स है तो इससे रिलेटेड तो प्लीज़ do comment, discuss कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यार, आप जहाँ भी रहें खुश रहें, तनाव ना लें। एच वन बी अमेजिंग है, लोगों के कहने पे मत जाएं कि एच वन बी का कड़वा सच etcetera. H one B really acted as a you know turning point for my career और my life, and I am I am sure it can happen to you too. तो चलो टेक केयर और लेवरेज करते रहो एच वन बी को। Bye bye.